हाई गैज, बिलेंटर स्टेडी पॉइंट्स में आपका स्वागत है और इस वीडियोज में हम लोग क्लास 12 कैसी सिना से एक्सरसाइज नंबर 19.1 के कोश्चन्स का आगे बढ़ें पिछले वीडियोज में आपने देखा था कि 25 नंबर तक कोश्चन्स बन चुके थे तो आज हम लोग उसकोश्चन्स को 26 से स्टाट करेंगे क्योंकि जब एक्सरसाइज और कंप्लीट ही करना है तो हर कोश्चन्स कम कर रहे हैं कि आप जो समझ पा रहे हैं कर पा रहे हैं तो कर लिए कोई बात नहीं और नहीं कर पाए हैं तो इससे मैज कर लेंगे आगा फिर भी प्रोलम साती है तो आप हमें कमेंट में लिए चलिए कोश्चन्स नंबर लेते हैं 26 और 26 में है कि इंटरिगेशन आफ कोशक्स एंट्व प्लस कोटेक्स और आप लोगों को बताने की जरूरत नहीं है कि कैसे हम लोग कर रहे हैं क्योंकि हम लोग बहुत दिनों से इस पर पूरे कंसेप्स में तो पूरे टाइप्स तखर्म लोग कर चुके हैं लेकिन एकसरसाइज कैसी सीन से 19.1 का पूस्चन नंबर 26 चलिए इसको कैसे करेंगे उस पर आगे चर्चा करते हैं कि सबसे पहले आप इसको उपन कर देते हैं तो यह हो जाएगा integration of cos x square x जब इन दोनों को किया d x plus integration of cos x cot x dx अगर इन दोनों को मुल्टिप्ले दिकिया तो तो यह दो टर्म्स हो गया और यह direct formula यहां कोई भी हमें changes नहीं करना है अब तक तो आप formula भी याद कर लिए होंगे तो यह क्या हो गया तो यह अब हमें मिल गया cos x square x dx का क्या होता है minus cot x और cos x का क्या होता है minus cos x और plus c यह तो लिखना ही है तो minus cot x plus cos x x plus c यह हमारा answers हो गया लेकिन यहां एक चीज़ आपको बता दे कि बहुत सारे exams में होते हैं और proof करने को दिया जाता है या फिर उसके answers बुक अगर बुक से कर रहे है तो answers में पिछे दिया जाता है तो इनको open कर दिया जाता है यानि कि इनके terms में नहीं होता है वो sign और post के terms में हो जाता है तो यह simple सार केवल trigonometry का ratios है उसको बदल देंगे आप लिख सकते है minus यह हो जाएगा cos x by sin x और plus 1 by sin x plus c है और इसको कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा minus 1 plus cos x by sin x और plus c लेकिन insert में यह भी नहीं दिया रहता है और तब inserts में क्या रहता है तो 1 plus cos होता है twice cos x by 2 square में और यह हो जाएगा twice cos x by 2 sin x का होता है plus c और इसमें 2 से 2 कर जाएगा और एक cos x by 2 से एक cos x by 2 बढ़ जाएगा और यहां बढ़ जाएगा minus cos x by 2 क्योंकि cos x by 2 sin x by 2 cos x problems हो रहे हो तो लिख सकते हैं और यह सी यह answers दिया रहता है या proved करने को रहता है कि proved that integrations of cos x x into cos x plus cot x that is equal to minus cos x by 2 plus c तो इससे नगबड़ा है आपका यह भी answer सहीता और यह भी answer सही है तो यह सा अगर प्रूब करने को यह आपके books में इसा answer दिया होगा तो आप बाद में चलके solve कर सकते हैं तो चलिए next questions question number 27 और इसमें है sec x और 10x का multiplication तो इसमें भी इसे ही करेंगे इन दूनों को एक साथ ले लेंगे और इन दूनों को एक साथ ले लेंगे क्या हो जाएगा तो यह हो जाएगा कि integration sec square x dx प्लस integration sec x 10x dx और इनका भी आप देखोगे कि direct formula है ठीक है और sec x pi का क्या है 10x और प्लस sec x 10x का क्या है sec x plus c वैसे तो आपका answer सागया लेकिन अभी बताया ना कि जब्दे कि किसी competitive exams में देता है ना वो वैसे देता है जहां बच्चे थोड़ा confused हो लेकिन मैं बोला हो ना कि आपको simplest से हमको ले जाना है zero to hero करना है और अपना theme क्या है यह तो सभी बोलते रहते है zero to hero zero to अपना theme है basic concept tends to competitive exams यानि कि IIT हमने हम ऐसा theme लेक्सार चल रहे है तो उनको भी हम छोटे-छोटे solution से ही उनको crash out करते चलेंगे कि ऐसा direct नहीं होगा तो क्या करेंगे इनको change कर देंगे जैसे पिछे वाले में हमने change किया था और वो changes क्या होंगे यह हो जाएगा sin x by cos x और यह हो जाएगा one by cos x plus c इसको जब solve करेंगे तो यह मिल जाएगा one plus shine x by cos x plus c आप जोगे यहां पर changes है ना वहीं थोड़ा सा आपको distract करेगा लेकिन घबडाना नहीं है अपना theme जो है उसको हम पूरी तरह निवाएगे बस आप अपना काम किजिए हमारी request को सब्सक्राइब करते हुए सब्सक्राइब किजिए और करवाईए संख्या बढ़ाईए ठीक है बाकी सब हम clear करेंगे यहां one है one को हम ऐसा लिख सकते है shine x by 2 square plus cos square x by 2 plus twice इसको लिख सकते है twice sin x by 2 cos x by 2 ऐसा हम लिख सकते है one को यह angles में कुछ भी हो अगर sin और cos का square है तो वो one हो जाएगा तो यह पूरा terms जो है यह one हो गया यहां से लेके यहां तक का terms one हो गया और sin x एक formula है कि sin 2 x is equal to 2 sin x cos x तो यहां x को 2 x को हाफ करके x करता है तो x को हाफ करके हम लोगों ने x by 2 कर लिए तो यह one plus two का हो गया और cos 2 x is equal to होता है cos square x minus sin square x तो यहां इसको change कर लेते है तो यहां इसको चैंज कर लेते है तो यहां तो रहे गई अब इसको हम लिख सकते हैं cos x by 2 plus sin x by 2 क्योंकि plus minus में कोई भी किदर लिखा जा सकता है लेकि minus में same ही लिखा जा सकता है तो यह हो जाएगा cos x by 2 plus sin x by 2 और cos x by 2 minus sin x by 2 plus c ऐसा इसलिए होता है कि a square minus b square is equal to a plus b और a minus b यह आप देख रहे हैं तो आप इसमें से देखो यह x cos x plus by 2 plus sin x by 2 यह दो बार है यहाँ एक बार एक कर जाएगा अब आपके पास बच गया क्या cos x by 2 plus sin x by 2 divided by cos x by 2 minus sin x by 2 plus c देखिए ऐसा भी एंसर्स दे सकता है लेकिन वो जो एक्जामनर होता है नो बड़ा निड़दी होता है वो बच्चों के जान लेकर छोड़ता है ठीक है इसलिए यहाँ पर भी जो एंसर्स वो पूटप करते हैं यहां भी हमारी मतलब आप लोगों के वो और भी क्या करता है उसको क्या कहेंगे टॉर्चर करता है यह भी एंसर्स कहीं कहीं पर नहीं दिया रहा है तो इसको कैसे चेंज करेंगे वो भी चेंज करके बता अच्चा होंगा और वो हमें मिलेगा कि cos x by 2 से हर जगा डिवाइड कर देते हैं cos x by 2 cos x by 2 plus shine x by 2 by cos x by 2 और डिवाइड बाइ cos x by 2 by cos x by 2 minus sin x by 2 cos x by 2 और ऐसी कंडिशन्स में हमें क्या मिल जाता है यह cancel out हो जाता है यह cancel हो गया यह cancel हो गया 1 plus tan x by 2 और 1 minus tan x by 2 plus c यह भी answers नहीं दे सकता है मतलब यह भी दे सकता है लेकिन यह answers भी कभी कभी नहीं रहता है क्योंकि simplest form में ले जाना चाहता है वो हमसे कुछ work करवाना चाहता है तो चलो वो क्या करवाना चाहता है तो वो ये करवना जाता है कि आप फिर से हम substitute करेंगे 1 को रखेंगे 10 pi by 4 plus 10 x by 2 divided by इस 1 को नहीं change करेंगे minus लेकिन यहां भी 10 x by 2 में 10 x by 2 into 10 1 तो 1 मतलब 10 pi by 4 तो यह हो जाएगा 10 pi by 4 10 x by 2 plus c यहां भी plus c छूटा हो था यह हो गया अब एक formula आप याद करो trigonometry में जाकर कि tan a plus b क्या होता है tan a plus tan b divided by 1 minus tan a tan b देखो ऐसा ही है tan a plus tan b 1 minus tan a tan b तो वो formula हो जाएगा जो final हो है अंसर्स में हमसे 4 आओगा तो यह हो गया कि tan pi by 4 plus x और plus c यह हमें एंसर्स में देगा यानि कि या तो प्रूब करवाना जैसे कि 12 में आप exam में अभी जाने वाले है बोल्ड में तो या तो वो उसको यह question देगा और कहाएगा कि prove that integrations of sec sec x plus 10x dx is equal to 10 pi by 4 plus x plus c यानि कि हमें जो मिला है वो यह मिला है कि d by dx integration sec x sec x plus 10x dx sorry d by dx नहीं था यह खलाता गया tan x dx is equal to यह मिला tan pi by 4 plus x plus c यह हमारा answer आया है यह ऐसा भी दे सकता है कि prove that integration of sec x into sec x plus 10x dx is equal to 10 pi by 4 plus x plus c ठीक है ऐसा भी दे सकता है तो वो दो lines में भी answer था हो आपका simple हो जाएगा ऐसा भी देगा तो भी कोई बात नहीं है trigonometry work थो ज़्यादा करना पड़ेगा चलिए next questions question number 28 और यह आमें integrate करना है integration of 1 minus sin x cos x square बहुँ ज़्यादा इसमें भी हम work नहीं करेंगे इसको लिखेंगे integration simplest कर देंगे cos square x dx minus shine x cos square x dx ठीक है चलिए next मैं आगे बढ़ते हैं और इसको और थोड़ा सा get करते हैं 1 by cos square मतलब shake square x dx minus इसको लिखेंगे shine by cos tan x आई एक cos सिज़ा नीचे बज़ जाएगा तो 1 by cos sec x dx यह हो गया और direct इसकी value निकलेंगे और यह हो जाएगा shake मतलब tan x और tan x sec x मतलब shake x और plus c यह answers हो गया लेकिन जैसे मैंने कहा कि बहुत सारा work करवना होते है तो इस पर उत्रा work नहीं करेंगे tan x plus sec x sec x ही वहाँ आया था और उसको हम लोग उने change किया था तो कुछ अलग तरीके से आये थे इसमें भी ऐसे ही change करेंगे तो आजाएगा यह sine by cos और यह cos by 1 by cos तो sine minus cos हो जाएगा और उसी को change करेंगे तो वो सारे results आते चले जाएगे वो वहीं हो जाएगा क्या चीज कि 1 minus sine यानि कि cos x square plus तो इसको solve करके आप देख सकते हैं जो पिछे किया क्योंकि हर questions में उते बड़े बड़े नहीं करेंगे वो ट्रिग्रमेट्रिकल था ट्रिग्रमेट्रिकल में हमने परता दिया है integration यहां तक आ गया और यहां से आगे अगर दूसरा answer से है तो आप इसको ट्रिग्रमेट्रिकल function से करके निकाल लीजिए नहीं आये तब हमको message की जिए आगे करेंगे चलिए question number हम लो लेते है 29 और यहां पर direct दिया हुआ से का स्कुएर को से का स्कुएर आपको कोई सोचना ही नहीं है कर लेंगे फिर भी हम यहां कर देते हैं और यह लिखेंगे integration z square x dx plus integration cossack square x dx और इस तरह से आमें मिल जाएगा यहां पर 10 x plus minus cortex ठीक है यह हो जाएगा 10 x minus cot x plus c और इस तरह से यहां पर आपका answers आ गया लेकिन उसी तरह से trigonometrical यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा trigonometrical function से करके अगर आगे का कोई answer साइसा दिया हुआ है तो यहां से trigonometrical यह आप functions को निकाल लेंगे चलिए आगे अमनों निकालना नहीं चल रहे हैं क्योंकि हम लोग integration सभी concept ले रहे हैं trigonometrical बहुत अच्छे तरीके से में बताया है आखरी के मैंने बार बार बाहर वीडियो में बोल रहा हूं कि आखरी के दो एक्सरसाइज जो है और लिमिटर स्ट्ठ हो गया यह पुछले वीडियो में भी आप लोगों को पता है तो आप ट्रिको में चरीको में करेंगे देख लेंगे अगर ऐसा लग रहा है कि नहीं तो आप फिर से वीडियो को आप सब्सक्राइब परेंगे तो सारे वीडियो आपको मिली जाएगा आप देख लिजेगा नहीं बन पाएगा तो परमेंट किजेगा ट्रिगोमेट्री के वुष दो चेप्टर के लिए दो एक्सरसाइज के लिए अगर वापिस आएंगे तो उ के साइन टू एक्स और फूर तो इस स्टेप्स कॉमनेंट पीछे किया है और इसको भी पीछे किया हुआ है तो आप बनाई लेंगे पाउज करके बना लेजिए फिर भी मैं बना देता हूं नहीं वालों को लिए यह हो जाएगा शाइन टू एक्स माइनस डी एक्स माइनस इंटरिगेशन 4E3X डी एक्स और इसको हम लोगोंने बनाया हुआ है सारे टर्म्स लेकर हम लोगों ने बना लिया इसको आप डायरेक्ट कर रहा है तो पिछले वीडियोगे में बदा आया था कि यह फॉंक्शन जब मल्टिपल या डिवाइड हो जाएंगे तो उसके अपोजिट फॉंक्शन्स में लेते हैं यह फॉंक्शन्स अगर डेरिवेट कोफिजेंट साया है तो वो डिवाइड होता है और अगर डिवाइड है तो वो प्रोडक्ट होता है तो यहां पर हो जाएगा साइन का इंट्रिगेशन क्या होता है आप जखें होंगे कि डेरिवेट्शन साब कोस माइनस साइन होता है तो साइन का इंट्रिगेशन माइनस क तो यह हो जाएगा minus cos 2x और divide हो जाएगा 2 क्योंकि 2 coefficient है और यहाँ minus 4 e to the power 3 है तो 3x हो जाएगा और divide हो जाएगा यह 3 क्योंकि function में 3 multiplied है और plus c तो यह हो जाएगा minus common कर लेंगे तो 1 by 2 cos 2x plus 4 by 3 e to the power 3x plus c और यह आपका answer हो जाएगा अच्छो कि इसमें trigonometrical function एक ही है तो इसमें कुछ अलग तरीके को answer से देने की कोशिश नहीं करेगा तो यहीं आपका answer हो जाएगा तो guys आज इतना ही क्योंकि short उसमें लेकर चल रहे हैं पांच पांच यह 10-10 questions जैसा times होगा है इसका हर वीडियो में जाएगा आप अपना करते रहिए वीडियो को repeat करके देखते रहिए आगे exercise करते रहिए उसमें जो भी जिसे हम चे आगे नि लिए हैं तो जो questions आपका फशा हुआ है उस questions को आप बेज दीजिए वो आजाएगा नहीं तो आगे बढ़ी रहे हैं हम लोग और वो questions आएगा आप मैच कर लीजेगा आप अपना practice जारी रखिए इसके अलामा एक और चीज बता दे कि हम लोग केसी सीना से कर रहे हैं साथ म आप और कोई reference books रखे हैं चैसे ID सर्माय आरे सग्रवाल से या आदर कोई किसी और का भी रखे हुए है और उससे इस topic से related आपका कोई questions है तो वो भी हमें बोलेजेगे इसके साथ साथ उसको हम जोड़ देंगे हां यह बता जोरूर देंगे कि यह आपका questions है और यह किस book से ह बेखे होंगे तो आप उससे कीजिए और questions हमको बेजिए तो चलिए आज के लिए इतना ही ओके आपको फिर से एक बयाद दिला दू कि आपका जो काम के वाल इतना ही है लाइक सब्सक्राइब करें सेयर करें संख्या बढ़ें बाकी और साथ ही साथ बार बार में बोल रहा ह करेंगे तो आपको message मिल जाएगा और उसके थ्रू ही link जाएगा तो इसलिए आप WhatsApp से हमसे जुड़े तो जैसे कि हमारा WhatsApp नमबर है फिर से एक बाड़ इस प्लेस कट देते हैं WhatsApp नमबर है हमारा 9934596600 इस WhatsApp नमबर पे आप अपने WhatsApp नमबर से हाई हलो कुछ भी बोल दीजिए हम आपको ऐड़ करके रखेंगे ताकि जिस दिन meet से हम लोग आए तो आपको link मिल सके ठीक है तो गैस आज के लिए इतना हैं धन्यवाद